नवस्ते सब्बैलाई आज पनीम मा यहारको साम फेर योटा नवय वीडियो ले रवकस्ति भायेगो शूर वीडियो रहेगो छूर वीडियो रहेगो छाक अक्षा भारको अप्शनल इंगलीश वीशे मा समावेश भायेगो रहेश से जसको नाम छा ब्लाक ग्राण्ड मदर तेसलाई मा समराइज गरना गरेगो छू तर त्यो बंदा पहले मा यहारो सब्बैला के अनुद गरना चांचू बने क्रिपाया यहारो नवय आउन्चा बने मेरो चैनल ला लाइक अमेन शेर गर दीनोला बने रमाहार दीक अनुद गरना चांचू रा भीडियो शेर गरना शुरू गरना गरेगो छू अ ब्लाक ग्राण्ड मदर अवाउट अथर शाट समरी अब दै ओके शैली मर्गन शैली मर्गन द्वारा लेखी क्वेश से होयो शैली मर्गन, 1951, was born in Australia as the eldest among five children शैली मर्गन को जन्मा अपना परियार को पांचोटा संतान हरू मत देकुजे तो संतान को रूप मा ऑस्ट्रिया मा बाइकुथियो शैली अन अच्छेशन अबरिजिण अथर, ड्रामाटिस्ट अन आठिस्ट उनी एक जना अस्ट्रिया ली अधिवाशी लेखक नातक कार तथा अखलाकार हुपं शैली अधिवाशी अभीशी आपनी अधिवाशी बैको बने रबनीना Sally was told that she was an Indian Bangladeshi descent, उन लाई उनी बंगलादेशी इंदियन पुर्खा लाटा आए की बनेर बनियो, but later she came to know that she was Aboriginal, पसी उन लाई थाब होय की उनी आदिवासी उन बनने कुरू, So Sally began to research her family history, तेई बायरे स्याली ले आपनो परिवारिक इतियास लाई अनुसंदान गदना सुरू करीन, आमी शुरू करदेशों about the taste of black grandmother, यसको बारे माँ आमी summarize गदने प्रहाश करदेशों, तेस्ट को बारे माँ केई बन देशों? The taste of black grandmother is a first-person narrative, यलाई first-person narrative बाट लेखे कुछ यू ये से अर्थात यो autobiographical type को ये से यू, This narrative test describes her gradual discovery of her aboriginal origins, यू narrative test ले दिस्ताहरे उनले कसरी आपनो आदिवासी जुन पुर्खाओ, तेसको बारे माँ खोजगरिन वन्ने कुराशन को समन्दी छु, She has written this autobiography, remembering the time when she was 15 years old, school-going girl. प्रवन ले यो autobiography लाए, अथभा आत्म कथालाई, एक जना आफू 15 बर्शे स्कूल जाने चात्रवाई को बेला का कहानी ओरलाई सम्जेरा लेही किशन. During the time, Sally used to live in Australia with her mother and grandmother and her sister, Sally. प्रत्यु बेला मा, Sally आपनी आमा, हजुरामा रा आपनी बईनी जील को सात्मा बस्थे. When Sally was at school, she wanted to make her career as an artist, leaving her school and study. आपनी इस्कूल मा हुदा, उनी एक जना आर्टिस्ट बनना चाहन्तिन, तेसमा अपनी जोइंग गरने आर्टिस्ट चित्रकार बनना चाहन्तिन, आपनी इस्कूल रा पढ़ाई छोडे रा. However, her mother wanted Sally to continue her study, तर उनकी आमा लेक्षे चाहन्तिन बने छोरी Sally ले आपनो पढ़ाईलाए निरंतरता दिऊन बने दा. Sally's mother did not find a better future being an artist, किना बने, Sally का आमालाई की लायको थिए बने, कलाकार उनमा कुनाई राम्रो बपिशे चाहना बनने लागतियो. Sally belonged to original origin, तर उनी यवड़ा आदिवासी पूर्खा संग समन्दी थिन, पर सी दिद नाट नू इट, तर उनलाई त्यू कुरा था आते न. Her mother told her a lie that they belong to the white community. किना बने, उनके आमाले आपनी छोरी लाया हमी गोरा परिवार काहूं, बने रा गोरा समुदाय काहूं, बने रा धाते की थिन. Sally did not know about her original originality until one day her grandmother revealed it. जब सम्मा हजुरामा ले यकुरा खोली नन ते वेला सम्मा Sally ले आपनू original originality को बारे मा था पाय नन. अब हामी चारेक्टर को बारे मा कुरा कर देशूं, especially there are four man characters in this autobiography. the nan is grandmother and mom, mom, mother of Sally, Sally के आमा mom, तेसे गरेकन aunt Judy, friend of Sally's mother, Sally की आमा को साथी and Jill, sister of Sally, Sally की बाहिनी रहे काचाने समा. Writer's concern in a black grandmother, यो black grandmother मा writer को concern को बारे मा कुरा कर गरूं. In this essay, Sally's concern is to find her aboriginal identity. USA माँ, Sally को मुख्य कंचान माने को आपनो जन आदिबाशी मूल हो त्यू कुरा पत्ता लागाउने संगा समंधिर रहे को चा. As an aboriginal writer, she assorts her identity in a white dominated society. योटा aboriginal लेखा को रूप माँ, उनले आपनो पहिचानला योटा जन गोरार को प्रभुत्तराय को समाज माँ देखाऊना चाहां चाहां चीन. She expresses concern over the loss of aboriginality, aboriginality, रा उनले जन आपनो मोलिकता अथबा आदिबाशी पन हो त्यू हरायक मा उनले चीनता च. She does not express happiness about acculturation, रा उनले सस्कृती को जन पलायन हो अथबा सस्कृती रुपांतरन हो तयलाई कुने खुशी तक अंदिनन, because it is the case for the loss of aboriginal lineage, किना बने इसले के गर्छा ता अंत ता जन आदिबाशी को जन पाइतरिक्ता या बंक्सा होते लाई नाच गर्छा बने उनले लाग्सा। This narrative text also explores the fact that aboriginal literature not only fights for equality but also fights for retaining and pejorbing aboriginal identity. This narrative text also explores the fact that aboriginal literature not only fights for equality but also fights for retaining and preserving aboriginal identity. The test opens on the 14th February 1966, when Australian currency changed from pounds to dollars. यू कथा अथबा यू आत्म कथा पैले बाटा शुरू आयको शावाने, 14 February 1966 को शुरू आचा। जुन बेला Australian currency, pound बाटा dollar मा परिवातन बायो. The mother and the grandmother were shocked when they heard about it. जबा हजुर आमारा आमाले जुन pound चाइन dollar मा चेंज उने कुरा सुने, उने अर लाएक्द में शक भाय, उने अचमित भाय. They thought that the old money was more valuable as it hired more silver than the new currency. किना बने आमारा अजुरा मालाई के लाख्थे बने, यो पुरान नई राम्रो किना बने नयामा बन्दा पुरान अमा के सता silver को मात्रा बड़ी शा बने उनले लाएको थियो. Sally noticed that our grandmother had kept a jar on the shelf in the kitchen. Sally asked her mother why she was saving the money but she did not get a proper reply. अनी Sally ले आपनी आमालाई सो दिन की किना अजुरा मा तपाइले सरी money स्पिर्जाब गर्नु बायको बजावनु बायको बने रा तर उनले अजुरा मा बाट सही जबाब पाइनन. Sally then asked her mother and only after the mother replied that the old money would be worth a lot someday रामाले बने यो पुरानो मानी को कुने दिन राम्रो मुल्ले उने चा बहु मुल्ले उने चा बने रा पुरानो मनी को बारे मा कस्चलाई न बननू because they were afraid that the government officials might seize the money सरकारी कर्मसार यहरो आयरा उनको पईशाशीज गर्शन बनने Sally had noticed how her mother and grandmother were scared of the authority Sally ले नोटिस गरे की थीन ध्यान दीरे की थीन कती दरे उनके आमा रहजुरामा सत्ता संग सरकार संग डराउं थे बनने कुरो but never bothered was तर उनले कईले पनी शोद नेशाई जंजेट गरिनन कीना हो भने रा Sally at the time was in her last year of school and hired her final exam coming up त्यू बेलामा Sally आपनी स्कूल को अंतीम बार्शावर मा थीन रा उनको अंतीम परिक्षा नोजी के आयरे गो थीन Previously in her second term she had failed every subject besides art and English पहला उनी प्रतेक विशेमा फ्यल भायगी थीन आप अंग्रिजी बायक का विशेमा When she was at school she wanted to make her career as an artist's drawing उनी इस्कूल मा हुदा उनी चित्रकार को रुप मा आपनो कोरियर लागाडी बड़ावन शान थीन Sally's mother did not want Sally to live her life as an artist तरह Sally के आमाले आपनो छोरी को जीवन इवडा कलाकार को रुप मा अथबा चित्रकार को रुप मा विदावन बनने चाहां देना थीन L.C. saw no better future in being an artist कीना बने उनके आमाला क्या लाया गो थियो बने आर्टिस्ट उनी मा कुने पनी उड़ा राम्रा फ्यूचर चाहिना बनने लाया गो थियो Sally's mother had opposed Sally's idea ते भार Sally की आमाले उनको बिचार लाग विरोद गरिन आर्टिस्ट उनी उनले की बने की थीन तो उड़ा कलाकार बनना को लागी उड़ा चीत्रकार बनना को लागी इसकुल छूट छूट छूँ बनने जो आइडिया थियो Sally को तियो कुराला उनके आमाले विरोद गरिन The next weekend earned jury whom she had known for a long time came over for lunch और को हफ्ता earned jury just like Sally ले देरे समय देखी चिंदेगरी की थीन उनके आमा की साथीपनी थीन उनका खाना खाना आइन Sally's mother wanted Judy to have a talk with Sally Sally का आमाले Sally संग earned jury ले उनको करियर को बारे मा कुरा गरुन बनने लाग थी Regarding her decision of making her career as an artist के संगा समानित बने जोन Sally को decision के थीओ बने उनको आटिस्ट बनने थीओ तेसको विशे मा कुरा गर्नुस बने रहा Sally के आमाले अंट jury ले बनिन अं jury suggested Sally to give up her aim of becoming an artist अनि jury ले पनि उनलाई उड़ा artist बनने जोन उनको aim हो तेलाई ambition हो तेलाई छोड़ना बनिन Sally got furious at her mother अनि Sally आपने आमासंग रिशाइन for getting someone from outside इदी बायर बाट कोई ले आयको मा the family जोन परियार बन्दा बायरक मांचे to talk to her about it तेसको बारे मा परियार बन्दा बायरक मांचे ले आर मासंग कुरा गरेको बने रहा Sally रिशाइन त्यो मामालाम It was not only her mother and aunt Judy who discouraged her बास्त मा Sally ले डिसकरेज गरने निरुत सायद गरने उनके आमार Judy मात्री थे नन The teacher held up her drawing in front of the class and started pointing out her mistakes एक दिन सैली को आठ टीचर ले उनका संपुर्ना द्रोइग अरलाई Class को अगारी देखाँ दाई उनका कमजोरी अरलाई Point गरना शुरू करे Her teacher criticized her drawing for about 10 minutes करीव 10 minutes समा उनको टीचर ले उनको drawing लाईके गरी रहे ता बेंगे गरी रहे Criticize आलोशना गरी रहे The whole class loved her heart सभी class हाशे उनलाई हरे रहे And Sally felt bad Sally ले शारी नरामर लागयो Sally thought that she was good at art Sally ले लागते उ मा आर्ट मा रामर सुभा ने But teacher criticism scattered her तर teacher को आलोशनाने उनलाई ठुख्रयाई दियो To be continued Sally cried bitterly at home by banging her head against the brick wall अरा घरमा आयरा Sally ले आपना टाउगो भित्तामा ठोकदाई रूएन She then decided to give up drawing अनि उनले तेस पच्या आपना drawing चपने निलाए गरीन She went out to our backyard with her collection of drawings in her hand अनि आपना हाथ भरी आपना painting का collection अर लियरा उनी बाहर गईन And bought it all तेलाई सबयलाई जलाई दिन Her mother grieved after learning what happened to Sally जब उनके आमाले था पाएन Sally ले क्ये बाई बनने कुरो क्ये बाई को थियो बनने रोगलाई सारे दुख लागयो Sally's mother and grandmother were worried about Sally's condition रह शैली को अबस्ता देखे रहा Sally को आमार अजुरामा सारे चिंतीद बाई As time passed, it was almost the end of her school year जब समय बिद्दय गयो करी परीप उनको school को अंतीम बर्षा चल देखे थियो She saw her grandmother crying रह उनले आपने अजुरामा रोगले को देखेन Sally had never seen her grandmother crying किना बने, Sally ले कईले पने आपने अजुरामा रोगले को देखे थियो न She stood in the doorway frozen राउनी धोगा मा एकदम इस्थीर बायरा रोगलेन Sally inquired her grandmother, Sally ले सुदीन आपने अजुरामालाई Her grandmother replied thumping her clean fist on the kitchen अनी Sally को अजुरामाले आपने मुट की हरू बाजार देखे बांसमा बाजार देखे उन्ने बनिन And she shouted at Sally saying she was black and they would prefer a white grandmother instead. उनी चिच्च्चाउ दे भनिन, ये भनिन मने, she was black, मा ब्लाक हुँ, and they would prefer a white grandmother instead. किनी अरुलाई मेरो सटा white grandmother चाहिए। She then continued crying and ran to her room and then locked herself up. आपनो कोठामा गईन रा अपलाई कोठा भीतर बंद गरिन. Sally was standing in the doorway frozen. So Sally धोकामा एक दमाई स्थीर बायराय, जोमे रया, भीरायन. It was the first time Sally learnt her identity. ये पएरो चोटी थियो उनले अपनी अजुरामा को identity को बारे माना था पायको. She thought that she belonged to white origin. Her mother had lied to her saying that her grandmother was an Indian. She told a lie because the originals were not looked at. with decent eyes during the time. पर उनने किना धाटे की थीन बने साली कामाले त्यो बेला अधिवासी अरॉलाय, त्यो बेला रामरू नजर लेहरी दयना थियू. Oboriginal students were bullied at school too. अबरिजिनल विद्यार्थी अरॉलाय स्कूलमा पनी गाली गरिंथियू. नरामर वेभार गरिंथियू. The very revelation of being black made her conscious and curious about her identity. जब उनको अगारी आपनो पहिचान ब्लाक बाय को बनने कुलियू. अनि उनी आपनो पहिचान और आपनो अचेतना को बारे मा के बाइनता एक दोने सचेत बायू. That night when Sally and Jill were lying in their bed, Sally asked Jill if she knew that their grandmother was black. तो रात जब Sally and Jill उनी अरू आपनो बेड मा पल्टी रेगा थी, Sally ले आपनी बाइनिला सो दिन के ती मिलाई था थियू, अमरी अजुरा मा ब्लाक हो बनने कुलू. Jill replied that she knew it, मलाई था थियू. Jill regarded Aboriginal people as savage and uncultured. किना बने, Jill ले केठ हन्तिन बने आदिवाशी मांचे अरू, savage, जंगली राणकल्चर बने को सस्कृति नभय का पाखे उन बनने लाग्थू. Jill slept crying that night, whereas Sally slept with lots of curiosity about their originality. प्रत्यो राद मा जिल राद भरी रुएरा सुतिन, जबके Sally मन भरी आपनो मौलिक्ता को बारे मा बिवित उत्षुकता रू लीरा सुतिन. Sally is ready to accept her origin, her origin. Sally ले आपनो मौलिक्ता लाई स्विकार गना तयार थिन. After that, Sally kept asking her mom and grandmother about their originality. एसपची, श्याली ले आपनो आमार हजुरा मलाई, आपनो मौलिक्ता को बारे मा, आपनो पुर्खा को बारे मा सुधी रहिन. Her mother didn't say anything, तर आमाले केपनी बनीनन. One day, her mom came to her room. एक दिन, उनकी mom, आमा कोछा मा हुनु भायू, she asked Sally to stop asking her grandmother about their origin. She told her not to dig up the past, रहुनले बनीन, यो बिगत लाई नकट्यव भानीन, and let the past be buried. बिगत लाई गाड़ी रहान देव भने रह भनेन. She wanted her mother to tell from her mouth, but she did not disclose it. किना भने, उनी Sally ले के चाहन दिन भने, मेरी आमाले यो कुरा आपनी मुट बार्द भन्नु वला भन्ने लागत्यो, तर आमाले कीपनी खोलीनन. As Sally lay down, she fell asleep and dreamed the time when she used to visit the beach with her grandmother and draw pictures of kangaroo, emu, hunters, etc. As Sally lay down, as Sally lay down, she fell asleep and dreamed the time when she used to visit the beach with her grandmother and draw pictures of kangaroo, emu, and hunters. She also told three men and told a short story about them. After a while, Sally woke up from her sleep. As time passed, Sally's final exam was nearing. She got so busy in her preparation that she did not bother much about her origin. She started preparing for her exam. She did not want to disappoint her mother. She did not want to disappoint her mother. For the first time in her life. Surprisingly, she passed every subject scoring almost distinction. अव्ले प्रतेक्विषे करीपकरीव दिस्टिंशन माक्स येरा ये पस्कृरिप्ट्वाइब। त वस अल बाओ देखी अ ब्लाक गान्ज़र्णार। एले सम्स्वर्णी टिन विए था एक रदेख सुम्स पर रखेंगे नियोप्र रिशनिग कोप अध। you will subscribe my channel and like comment thanks for watching please don't forget to subscribe my channel knowledge editing